हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Hema's cooking diary. तो आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ये मिठाई की recipe. तो Rakshabandhan आने ही वाली है और इस लॉकडाउन में अगर आप भी बाहर की मिठाई नहीं खरीदना चाहते हैं और राखी पर अपने भाइयों के लिए आप अगर घर पे ही मिठाई बनाना चाहते हैं तो मैं लेकर आई हूँ आपके लिए एक बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान और बहुत ही tasty mithai kalakand की recipe, जो आपको बनाने में आसान तो लगेगी और खाने में जो इसका टेस्ट है वो बहुत ही लाजवाब है। आपके घर में सबको पसंद आएगा। तो इस राखी पर आप भी ये बनाएं kalakand की recipe. तो चलिए video को स्टार्ट करते हैं। Video शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड सब्सक्राइब बटन को ज़रूर दबाएं और साइड में जो बेल आइकन है उसे दबाएं ताकि आपको फ्यूचर में नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो यहाँ पर मैंने सबसे पहले लिया है एक लीटर दूध। इसे हम थोड़ा गर्म कर लेंगे और अब हम इसे फाड़ कर पनीर बनाएंगे। तो यहाँ पर दूध को फाड़ने के लिए मैं यहाँ पर विनेगर का यूज़ कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे दो चम्मच के करीब सिंथेटिक विनेगर लिया है और दो चम्मच सिंथेटिक विनेगर में मैं कम से कम छः चम्मच के करीब पानी डालूंगी और उसे मिक्स करके मैं यहाँ पे दूध को फाड़ कर पनीर बनाऊंगी। आप चाहे तो नॉर्मल नींबू के रस से भी दूध को फाड़ सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर दो चम्मच विनेगर के लिए छः चम्मच लिया है पानी, उसे ऐसे मिक्स कर लिया है। और यहाँ पर जो दूध है वो अच्छे से गर्म हो चुका है। फ्लेम को मैंने मीडियम हाई पर रखा है और ऐसे लगातार चलाते रहेंगे। दूध में एक बार हम उबाल आ जाने देंगे। यहाँ पर दूध में अच्छा सा उबाल आ रहा है। तो अब हम यहाँ पर दूध को फाड़ेंगे। तो मैंने यहाँ पर जो विनेगर और पानी का मिक्सचर बनाया था उसका यूज़ करके मैं यहाँ पर दूध को फाड़ूंगी। तो विनेगर और पानी का मिक्सचर डालने से पहले यहाँ पर हम गैस को ऑफ कर लेंगे। तो यहाँ पर हम थोड़ा-थोड़ा करके वो विनेगर और पानी के मिक्सचर को डालेंगे। आप एक ही बारी में सारा मिक्सचर ना डाल दें, थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे हम। अगर आप चाहें तो आप मार्केट से रेडीमेड जो पनीर मिलता है आप वो पनीर ले आकर के भी kalakand बना सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर घर पर ही दूध से पनीर बनाया है। आप चाहे तो मार्केट से भी लाया हुआ रेडीमेड पनीर से भी बना सकते हैं। ऐसे लगातार चलाते जाएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं किस तरीके से दूध में से पनीर अलग हो रहा है। बाकी का बचा हुआ विनेगर डाल देंगे, विनेगर और पानी का मिक्सचर। और आप यहाँ देख सकते हैं दूध में से किस तरीके से पनीर अलग हो चुका है। हमारा दूध अच्छे से फट चुका है और जो पनीर है वो अलग हो चुका है। और यहाँ पे जो हरा हरा पानी है देख सकते हैं दूध में से अलग हो गया और पनीर अलग हो चुका है। जैसे ही दूध से पनीर अलग हो जाए हम इसे तुरंत ही छान लेंगे, वरना अगर आप इसे ज़्यादा देर तक रहने देंगे तो आपका जो पनीर है वो कड़क हो जाएगा। तो यहाँ पर हमारा पनीर तो बन गया है। अब हम इसे छान लेते हैं, पनीर अलग कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक छन्नी पर एक ऊपर एक कपड़ा रखा है और इसके ऊपर हम इसे छान लेंगे। मैंने यहाँ पर कॉटन का क्लॉथ लिया है, आप चाहे तो कोई मसलिन क्लॉथ भी ले सकते हैं।
वो कपड़ा अच्छे से साफ़ होना चाहिए और उसके ऊपर हम ये डाल देंगे और थोड़ा पानी डालकर हम पनीर को धो लेंगे ताकि उसमें जो विनेगर का टेस्ट हो वो चला जाए। हाथों से इस तरीके से आप धो लें अच्छे से। और अब हम कपड़े को इस तरीके से उठाएँगे और जो एक्स्ट्रा पानी हो उसे हम इस तरीके से स्क्वीज़ आउट करके निकाल देंगे। इस तरीके से अच्छे से इसे टाइटली हम इसे घुमाएँगे और जो पानी है वो नीचे से निकल जाएगा। अच्छे से हमें इसे घुमा घुमा कर जो एक्स्ट्रा पानी हो वो निकाल लेना है। पनीर में एक भी पानी नहीं रहना चाहिए। और अब हम इसे इस कपड़े को पोटली बनाकर कहीं पर ऐसे टांग कर रख देंगे ताकि जो एक्स्ट्रा पानी हो वो नीचे से निकलता रहे कम से कम एक घंटे तक। तो यहाँ पर मैंने एक घंटे तक इसे लटका कर रखा था और जो एक्स्ट्रा पानी हो, जो और जो एक्स्ट्रा पानी था वो निकल चुका है। तो अब हम इस हमारा तैयार किया हुआ पनीर को निकाल लेते हैं। और अब हम इसे हाथ से मसलेंगे अच्छे से। आप इसे जितना अच्छे से मसलेंगे, आपका जो KALAKAND है उतना ही दानेदार और उतना ही टेस्टी बनेगा। अच्छे से हमें हाथों से इस तरीके से दानेदार एकदम अच्छे से मसल लेना है। तो यहाँ पर मुझे इसका जो टेक्सचर है वो एकदम सही लग रहा है। यहाँ पे आप देख सकते हैं अच्छा हो गया ये। इसका बहुत ही अच्छा KALAKAND बनेगा। तो यहाँ पर अब मैंने कढ़ाई में आधा लीटर के करीब दूध लिया है, उसे मैंने थोड़ा गर्म कर लिया है और अब हम इसमें हमारा तैयार किया हुआ छेना डाल देंगे। तो यहाँ पर हमारा छेना तैयार है, इसे दूध में अब हम मिलाते रहेंगे। फ्लेम को आप मीडियम पर रखें और इसे लगातार चलाते रहेंगे और इसके जो इस तरीके से अभी बड़े बड़े टुकड़े दिख रहे हैं उनको ऐसे तोड़ते जाएँगे और एकदम बारीक कर लेंगे। लगातार आप गैस के पास ही रहे वरना ये नीचे से चिपकने लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध जो है वो कम हो चुका है एंड यहाँ पे इसका जो टेक्सचर है आप देख सकते हैं किस तरीके से हो गया है। तो इस टाइम पर हम डाल देंगे चीनी। मैंने यहाँ पे आधा कटोरे के करीब चीनी लिया है। आप अपने स्वाद के अनुसार ज़्यादा कम चीनी ले सकते हैं। अब चीनी को घुलने तक इसमें मिलाएँगे। फ्लेम को आप मीडियम पर ही रखें। तो यहाँ पर चीनी अच्छे से घुल चुकी है। हमारा मिक्सचर है वो थोड़ा सा लिक्विड ही है, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर अब मैं डाल दे रही हूँ थोड़ा सा इलायची पाउडर। किसी भी मिठाई में इलायची पाउडर का टेस्ट जो है बहुत अच्छा आता है। तो यहाँ पे मैं इलायची पाउडर डाल दे रही हूँ एक छोटे चम्मच के करीब। इसे मिला लेंगे इसमें और जो दूध है वो थोड़ा कम होने तक हम इसे पकाते रहेंगे। फ्लेम को आप मीडियम पर रखें। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो दूध है वो एकदम सोख हो चुका है। पैन के आप बीच में देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं आ रहा है। तो मतलब हमारा जो KALAKAND का मिक्सचर है वो बनकर तैयार हो चुका है।
यहाँ पर आप इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं, बहुत ही अच्छा दिख रहा है। अब ये बिल्कुल भी गीला नहीं है, लिक्विड ही नहीं है। तो अब गैस ऑफ़ कर देते हैं और इसे अब हम kalakand बनाने के लिए ले चलते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक डब्बा लिया है। आपको भी टिफ़िन बॉक्स या आपको जिसमें बनाना है आप वो ले लें और उसमें अच्छे से इस तरीके से फैला दें। आपको इसकी मोटाई, आपको इसकी लंबाई कैसी चाहिए उस हिसाब से। तो मैंने इसे, मुझे इतनी मोटाई में चाहिए था इसलिए मैंने इसे एक तरफ इस तरीके से सेट कर लिया है। अब मैं इसके ऊपर गार्निशिंग के लिए डाल दे रही कुछ ड्राई फ्रूट्स। आप अपने पसंदीदा ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं इसमें, बारीक काट कर अच्छे से फैला लें और एक चम्मच से उसे थोड़ा सा दबा दें ताकि उसमें अच्छे से वो सेट हो जाए। और इसे अच्छे से सेट कर लेने के बाद हम इसे फ्रिज में रख देंगे कुछ घंटों के लिए ताकि ये अच्छे से जम कर सेट हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इसे कम से कम दो से तीन घंटे के लिए फ्रिज में रखा था और अब हम, हमारा जो kalakand है उसे काट कर देखते हैं वो कैसा बना है। घर की बनी मिठाई का तो टेस्ट ही बहुत अलग आता है। तो आप भी इस राखी पर अपने भाइयों के लिए homemade मिठाई बनाएं, बहुत ही पसंद आएगा आपके भाइयों को। तो यहाँ पर हमने बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही टेस्टी mithai kalakand बनाई है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो हमारा kalakand है कितना अच्छा दिख रहा है और ये अच्छे से सेट हुआ है। अगर आपका kalakand दो तीन घंटे में सेट नहीं होता है तो आप उसे कुछ और देर के लिए भी फ्रिज में रख सकते हैं सेट होने के लिए। तो यहाँ पर हमारा kalakand आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा बना है। यहाँ पर मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ, एकदम सॉफ्ट और एकदम दानेदार, जिस तरीके से हमें kalakand चाहिए उसी तरीके से ये kalakand बना है। एकदम मुंह में घुल जाने वाला ये टेस्टी मीठा kalakand आप भी अपने राखी पर बनाएं और अपने भाइयों को खिलाएं। तो अगर आपको मेरा ये video pasand आया हो, मेरे वीडियोस और देखना पसंद हो तो मेरे चैनल को subscribe करें। साइड में जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें ताकि फ्यूचर में आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे। और अगर ये video आपको pasand आया हो तो video को like करें और video को share करना ना भूलें।